हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही बड़ी अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, isro ने latest recruitment का नोटिफिकेशन जारी किया है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके का नोटिफिकेशन है, कौन-कौन सी जॉब्स हैं और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, किस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा। दोस्तों इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस तरीके की जॉब से रिलेटेड वेरियस कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए और बहुत से अन्य जो अपडेट्स हैं उनको पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों हम आते हैं एडवर्टाइजमेंट की तरफ। जैसे आप देख पा रहे होंगे कि वर्ष 2021-22 के लिए स्नातक व तकनीशियन प्रशिक्षुओं के कार्यरत करने के संबंध में, यानी कि engaging graduate and technician apprentices for the year 2021-22, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान isro बेंगलुरु प्रशिक्षु अधिनियम 1961 तथा 1973 के संशोधन अधिनियम के तहत बीई बीटेक इंजीनियरिंग में डिप्लोमा तथा वाणिज्य प्रैक्टिस में डिप्लोमा सहित निम्नलिखित शाखाओं में एक वर्ष के प्रशिक्षण के लिए प्रशिक्षुता हेतु आवेदन आमंत्रित करता है। अब क्या क्या है दोस्तों, आवेदन किसके लिए मांगे गए हैं? इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकी की शाखा सिविल इंजीनियरिंग में 3 पोस्ट हैं, देख सकते हो आप। यांत्रिकी इंजीनियरिंग में एक, कंप्यूटर मेगा इंजीनियरिंग में एक, इलेक्ट्रिकल एवं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में एक, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं संचार इंजीनियरिंग में एक। आप रुपए भी देख सकते हो इस तरीके से। अब इसमें जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो है pass in the first class engineering degree awarded by an Indian university in the respective field with not less than 60% mark, यानी कि इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए और 60% से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए। और भी डिटेल में अगर नोटिफिकेशन आपको देखनी है, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, तो मैं इस डिटेल एडवर्टाइजमेंट की लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही साथ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर भी इस डिस्क्रिप्शन, इस एडवर्टाइजमेंट को की पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। और भी देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी एंड सेफ्टी में 2 हैं, इस तरीके से देख सकते हैं। डिप्लोमा टेक्नीशियन अप्रेंटिस की पोस्ट्स हैं, बेसिकली ये अप्रेंटिस वगैरह की पोस्ट्स हैं। तो सिविल इंजीनियरिंग में 3 है, इसी तरीके से mechanical engineering, computer science engineering और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में भी आप देख पा रहे होंगे। इसमें भी वही डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग में होना चाहिए और साथ ही साथ 60% से कम नहीं होना चाहिए। अब अगर आप बात करोगे डिप्लोमा इन कॉमर्शियल प्रैक्टिस, तो यहाँ पर आप बता रहे हैं डिप्लोमा इन कॉमर्शियल प्रैक्टिसेस के लिए 20 पोस्ट्स हैं, 20 वैकेंसीज हैं और इसमें भी 60% के हिसाब से। अब चयन प्रक्रिया क्या है? The consolidated applications will be screened consequently and selection panels will be drawn based on the academic scores of the candidates at degree diploma level. The induction of apprentices against the vacant training positions will be made strictly based on their position in the panel. Only selected candidates will be informed through offer letter by email. ठीक है, तो रिक्त प्रशिक्षण पदों पर प्रशिक्षुओं का प्रवेश सख्त रूप से चैनल में उनकी स्थिति के आधार पर ही बनाया जाएगा। और भी डिटेल के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से डिटेल एडवर्टाइजमेंट देख सकते हैं। और अगर अप्लाई करना चाहें तो इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। The candidates are advised to email a copy of the following documents. ये डॉक्यूमेंट्स, एप्लीकेशन फॉर्म आपको और स्टूडेंट मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, डिप्लोमा डिग्री हो उसकी फोटोकॉपी होना चाहिए आपके पास में, और N A T S enrolment number आपका जो भी होगा इसका, तो वो आपको क्या करना पड़ेगा, भेजना पड़ेगा ईमेल पर। ईमेल क्या है आपके पास देख पा रहे होगे, ये ईमेल है दोस्तों, headquarter apprentice at isro dot G O V dot I N. इस ईमेल पर आपको क्या करना है, भेजना है फॉर दिस अप्रेंटिस पोस्ट। ठीक है, और भी बहुत सारी जानकारियाँ होंगी जो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए पीडीएफ से जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। इस तरीके की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.